जब तक आप अपनी Analysis पे भरोसा नहीं करेंगे तब तक आप ट्रेडिंग में कभी भी प्रॉफिटेबल नहीं बन पाएंगे। कल हमने क्या डिस्कस किया था, ऑप्शन बायर हो जाओ रेडी, साइडवेज मार्केट के बाद आता है मोमेंटम। सिर्फ थंबनेल और टाइटल ही देख के ट्रेड लिए होते तो भी प्रॉफिट कर लेते। और मैं कई दिन से ये बात आपको बार बार बोल रहा हूं कि overall the market looks extremely bullish. जब भी निकलेगा बहुत तेजी से निकलेगा। नीचे जब ये आया डीप करेक्शन दिखाया, उसके बाद जब ऊपर भागना शुरू हुआ तो it was very obvious कि मार्केट में कहीं ना कहीं बुलिशनेस दिखती है। अब देखिए आज हमें ये देखने को मिला है कि मार्केट ऊपर गया तो थोड़ा सा करेक्शन दिखाया, शुरू में थोड़ी सी नीचे आया, उसके बाद फिर भागा और यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है। अब कंसोलिडेट करने का मतलब यहाँ ये हो जाता है कि जो बायर्स हैं वो कहीं ना कहीं थकान महसूस करना शुरू किए। हालांकि थकान महसूस करने के बावजूद ये डीप करेक्शन Nifty में नहीं आ पाया है। Bank Nifty काफी नीचे गिरा लेकिन Nifty बहुत नीचे नहीं गिरा है। इसमें कैसे हमें ट्रेड लेना चाहिए? Nifty अभी भी bullish दिखता है क्योंकि यहां डीप करेक्शन नहीं गया, मार्केट नीचे आके क्लोजिंग नहीं दिया, ऊपर के ऊपर ही सस्टेन कर रहा है। तो देखिए पहले तो क्या कीजिए, अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स अपने चार्ट पे मार्क कर लीजिए और उसी के बेसिस पे हमें ट्रेड लेना है। अगर आप इंपॉर्टेंट लेवल्स के बेसिस पे ट्रेड लेंगे तो आप रैंडम कहीं भी ट्रेड नहीं लेंगे। आपको पता है कि ये हमारे इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं और यहां से मार्केट ऊपर या नीचे कुछ भी कर सकता है। तो इधर जो ग्रे कलर वाले सारे हैं उनको मार्क कर लीजिए, Bank Nifty का भी मार्क कर लेना है, मैं Bank Nifty के भी मार्क कर लीजिए और फिर देखिए उसके बेसिस पे हमें कैसे ट्रेड लेना है। अब बात को समझिए, जैसे मैंने बताया कि Nifty में ऊपर के साइड ही कंसोलिडेशन हुआ है तो there is a possibility कि अभी भी एक अपसाइड मोमेंटम पेंडिंग हो। और मैंने कई बार कई बार ये बात बोली है, देखिए ऊपर रुका क्यों मार्केट। मैंने कुछ ही दिन पहले ये बात बताई थी कि अगर मार्केट में गैप हो गया है, एक गैप प्रेजेंट है, तो गैप का ऊपर का एरिया और नीचे का एरिया कहीं ना कहीं सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम करता है और कभी भी मार्केट इस एरिया को एक फ्लो में तोड़ नहीं पाता है। अगर आप यहां देखेंगे नीचे के तरफ जब मार्केट नीचे से ऊपर आ रहा था तो ये रेजिस्टेंस का काम कर रहा था। देखिए कितनी बार होल्ड किया है ये गैप का ऊपर का एरिया। और उसी तरीके से अगर आप देखेंगे इस गैप में ऊपर यहां पे भी एक रेजिस्टेंस है, तो मार्केट इस रेजिस्टेंस को एक बार में नहीं तोड़ सकता है। ये सारी चीजें कॉपी पेन लेके नोट कर लिया कीजिए, आज देखेंगे परसों भूल जाएंगे, मालूम ही नहीं रहेगा करना क्या है। तो कॉपी पेन लीजिए अगर सीरियस है ट्रेडिंग के लिए तो ये सारी चीजें याद दिमाग में बैठा लीजिए। आपका दिमाग इतना तेज है कि एक बार सुनने पे याद हो जाता है तो वेल एंड गुड, नहीं तो कॉपी पेन लीजिए, नोट करते रहिए। पांच बार, पांच दस बीस दिन बाद जब नोट नोटबुक उठा के देखेंगे ना तो याद रहेगा कि गैप अप में क्या करना है, गैप डाउन में क्या करना है, गैप जब बने चार्ट पे तो क्या करना है। तो वही मैं कह रहा हूं कि देखिए ये एरिया और ये एरिया हमेशा ही रेजिस्टेंस और सपोर्ट का काम करेंगे। तो यहां पे देखिए मार्केट पहुंचा, तुरंत रुक गया, जाना ही नहीं है मार्केट को, एक फ्लो में नहीं निकल सकता। अब यहां पे कंसोलिडेट कर गया है मार्केट। अब हम क्या देखते हैं, कंसोलिडेट करने का दो कारण है, क्योंकि यहां पे सेलर्स आए, सेलर्स क्योंकि बैठे हुए थे इस लेवल से, प्लस मार्केट में बाइंग कई बार से हो रही थी तो यहां बायर्स थोड़ा सा एग्जॉस्टेड दिखे, थके हुए दिखे। हालांकि इस लेवल को नीचे ना गिरा के ले जाने के एबल नहीं दिखे हैं सेलर्स, तो हमें यह भी समझ में आता है कि बायर्स में अभी भी दम है। तो हमें कैसे ट्रेड लेना है, इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क करने के बाद देखिए, अगर मार्केट फ्लैट खुलता है और हमारे ऊपर के लेवल को 24,725 के लेवल को क्रॉस करके 15 या 5 मिनट की कैंडल एस्टेब्लिश कर देता है तो हम ऊपर की तरफ फुल क्वांटिटी में ट्रेड ले सकते हैं। तभी अगर मार्केट फ्लैट खुला है तो, अगर नीचे से आ रहा है तब बात ये नहीं बनती है। अगर ऊपर ही खुला और ऊपर निकलता है तो हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। अगला टारगेट बहुत क्लियर कट 24,900 का ही दिखता है। बीच में क्या है, घिचपिच घिचपिच चीजें हुई हैं, घिचपिच घिचपिच हुई हैं, लेकिन क्योंकि मार्केट बहुत बुलिशनेस के साथ आ रहा है तो हमारा एक्सपेक्टेशन यही रहेगा कि 24,900 मार्केट अचीव करके हमें दे देगा। अगर एक दिन में निकलेगा तो एक दिन में ही आपको दे, दे के जाएगा, लेकिन इसको निकलना है फ्लैट खुल के ऊपर की तरफ, तब हम फुल क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं। अगर मार्केट नीचे खुलता है, थोड़ा सा गैप डाउन खुलता है, तो ये हमारी एक रेंज है। अब यहां पे देखिए मार्केट कंसोलिडेट किया था, तो यहां पे हो सकता है ये ऊपर का एरिया है कंसोलिडेशन एरिया और नीचे का एक एरिया है कंसोलिडेशन एरिया जहां पे मार्केट अभी आया ही नहीं है। तो इस रेंज में हो सकता है मार्केट एक और दिन गुजारे और नीचे के एरिया में कंसोलिडेट करे। तो हम यहां क्या देखते हैं, अगर मार्केट थोड़ा गैप डाउन खुलता है तो ऊपर की तरफ जब भी स्टॉकेस्टिक आरएसआई कहेगा कि ऊपर लेना है, सिर्फ ऊपर की तरफ ट्रेड लीजिए। जब तक हमारे 24,525 का लेवल क्रॉस नहीं होता है नीचे की तरफ, तब तक हम बुलिश ही रहेंगे, निगेटिव साइड बेरिश हम नहीं हो सकते हैं। तो अगर मार्केट यहां खुलता है, कहीं भी गैप डाउन खुलता है या छोटा फ्लैट खुलता है और नीचे जाता है, तो जब भी स्टॉकेस्टिक आरएसआई कहे कि ऊपर का ट्रेड लेना है तो हम ऊपर का तरफ, तरफ ट्रेड ले सकते हैं। और 24,600 के लगभग अगर मार्केट आता है, यहाँ ग्रीन कलर की कैंडल बनाता है, तो भी हम ऊपर की तरफ ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि ये भी हमारा एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट का एरिया बना हुआ है। अगर मार्केट नीचे खुलता है 24,600 के लगभग, तो मार्केट ऊपर चढ़ने की सीधी कोशिश कर सकता है, क्योंकि आज हुई है बाइंग। ये बायर्स नहीं ट्राई कर सोच सकते कि उन्हें लॉस होगा। मार्केट नीचे खुलेगा, पहली 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिए। अगर मार्केट बहुत नीचे खुल जाता है तो फिर वही बात आ जाती है, ये बायर्स को बहुत अच्छे प्राइसेस मिलेंगे। जो चीज 400 पे मिल रही थी वो दो चीज 200 पे मिलेगी, आप क्यों नहीं उठाएंगे? मार्केट में पहली 15 मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक हो, ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा। 24,525 के नीचे अगर रेड कलर की कैंडल बनती है 15 मिनट की और उसके नीचे मार्केट निकलने की कोशिश करता है, तो ही हम नीचे की तरफ हाफ क्वांटिटी में ट्रेड लेंगे। कहीं ना कहीं हमारा फिर 24,450 के लगभग हमारा टारगेट बनता है नीचे की तरफ, लेकिन ये चांसेस कम दिखते हैं। अभी मार्केट बुलिश है तो हम बुलिश ही रहने की कोशिश करेंगे। अगर ऐसी सिचुएशन में मार्केट ऊपर खुल जाता है तो देखिए दो सिचुएशन हो सकती है। ये ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर अगर खुलता है तो कई बार ऐसे सिचुएशन में क्या होता है कि मार्केट रुकता ही नहीं, ऊपर भाग जाता है। बहुत अच्छा सिनेरियो बन सकता है। तो हमें देखना यहाँ यह है कि 15 मिनट की कैंडल जो पहली कैंडल बन रही है, अगर बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है 24,800 के ऊपर कैंडल क्लोज करती है 15 मिनट की, तो हमें देखना है उस कैंडल का हाई ऊपर की तरफ ब्रेक हो रहा है क्या। अगर ब्रेक हो रहा है तो फुल क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड ले लीजिएगा, एटलीस्ट 24,900 अचीव करने के बाद हाफ क्वांटिटी निकाल दीजिएगा और फिर ट्रेल करते जाइएगा। मार्केट कहां तक जाएगा वो हमें नहीं पता है, लेकिन यहाँ पे सिचुएशन ये भी हो जाती है कि अगर मार्केट में प्रॉफिट बुकिंग हुई तो हमें नीचे की तरफ ट्रेड लेना होगा, हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेंगे। हाफ क्वांटिटी मतलब 10 में लेते हैं तो 5 में लीजिएगा। कैसे लेना है, अगर मार्केट बड़ा गैप अप ओपन होता है तो ये लोगों को अचानक से दिखेगा प्रॉफिट, ये लोग प्रॉफिट बुकिंग करेंगे और यहाँ पे बहुत सारे क्या है रिटेल ट्रेडर्स बैठ गए हैं, क्योंकि मार्केट देखिए ऊपर नीचे नहीं किया ना, ऊपर नहीं गया है, मतलब है कि रिटेल ट्रेडर्स कहीं ना कहीं कंफ्यूजन के चलते बैठे हुए हैं, वो होल्ड करके रखेंगे, मार्केट जब ऊपर जाएगा तो हम प्रॉफिट लेंगे। तो ऐसे सिचुएशन में अगर मार्केट ऊपर खुलता है तो वो लोग तुरंत प्रॉफिट बुकिंग करते हैं। बहुत बड़ी प्रॉफिट बुकिंग शायद ना आए क्योंकि मार्केट में बुलिशनेस बहुत ज्यादा है, कहीं ना कहीं बायर्स फिर अक्यूमुलेट होकर बाहर फेंक देंगे मार्केट को, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। तो हमें क्या करना है, अगर मार्केट बहुत ऊपर खुलता है और पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक करता है तो नीचे की तरफ हाफ क्वांटिटी ट्रेड, अगर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ फुल क्वांटिटी में हमें ट्रेड लेना है क्योंकि हम बुलिश हैं इस समय मार्केट में। तो ये हो गया Nifty में। देखिए लेवल्स मार्क करने का तरीका यही है, उसके बेसिस पे ट्रेड लेने में आपको आसानी होगी। और याद रखिए सिर्फ Analysis नहीं करना है, एक लॉट में ट्रेड लीजिए, लेकिन ट्रेड लीजिए, ट्रेड लेंगे तो ही प्रैक्टिस होगी। सिर्फ Analysis करते रहेंगे तो एनालिस्ट बन जाएंगे, कुछ नहीं होने वाला है। आपको ट्रेडर बनना है, आपको रिस्क लेना है, आपको रिस्क को झेलना आना चाहिए। सिर्फ बातें करने से तो कोई कुछ नहीं कर पाएगा। इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि ट्रेड लीजिए, एक ही लॉट में लीजिए, दो लॉट में लीजिए, लेकिन लेना सीखिए, तभी कुछ हो पाएगा। अब ये Bank Nifty के इंपॉर्टेंट लेवल्स मार्क कर लीजिए, इसमें भी कुछ ऐसे ही सिचुएशन है, लेकिन देखिए Bank Nifty क्या किया, ऊपर जाके नीचे आके क्लोजिंग दिया है। हालांकि ऊपर चढ़ा काफी अच्छा, लेकिन नीचे 50% के लगभग नीचे आ गया। तो बार बार मैं कह रहा हूं कि Bank Nifty वीक दिखता है, कहीं ना कहीं ऊपर जाता है फिर नीचे आ जाता है। और इसमें तो गैप भी अभी क्या है, हाँ गैप के एरिया के ऊपर निकला तो है, लेकिन यहां पे रुक गया। तो अब देखिए ऊपर का गैप यहां कहीं बनता है, लेकिन हमारा टारगेट बनेगा 51,400 के लगभग, क्योंकि गैप फिल करने की ऑलमोस्ट कोशिश आज कर चुका है। तो अगर मार्केट ऊपर निकलेगा तो 51,400 तक जाएगा, जैसे Nifty में एक इंपॉर्टेंट लेवल हमने मार्क करके रखा है। तो उसी तरीके से अगर मार्केट ऊपर खुलता है, ऊपर ही निकलता है तो फुल क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड। ये सिचुएशन अगर Nifty में बन रही है तो ऊपर की तरफ Nifty में ट्रेड लेने की कोशिश कीजिएगा। अगर ऊपर खुल के ऊपर निकलता है तो फुल क्वांटिटी में ऊपर की तरफ ट्रेड। अगर मार्केट नीचे खुलता है तो फिर ऊपर चढ़ने की कोशिश करेगा, तो नीचे खुलता है पहली पंद्रह मिनट के कैंडल का हाई ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ फुल क्वांटिटी में ट्रेड। अगर मार्केट ऊपर खुल जाता है तो कहीं ना कहीं थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग इसमें भी आ सकती है, हालांकि इसमें प्रॉफिट बुकिंग अच्छी देखने को मिली है तो बहुत अच्छी प्रॉफिट बुकिंग नहीं आएगी। ऐसी सिचुएशन बहुत ऊपर अगर मार्केट खुलता है तो Nifty में नीचे की तरफ ट्रेड लेने की कोशिश कीजिएगा जब फिफ्टीन मिनट की कैंडल का लो ब्रेक हो। तो अगर मार्केट ऊपर खुलता है फिफ्टीन मिनट की कैंडल का लो ब्रेक होता है तो नीचे की तरफ ट्रेड, अगर फिफ्टीन मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक होता है तो ऊपर की तरफ ट्रेड फुल क्वांटिटी में 51,400 हमारा पहला टारगेट होगा। और उसी तरीके से अगर मार्केट थोड़ा सा, ये देखिए रेंज है, ये मैं दिखा देता हूं, ये एक रेंज बनी हुई है, इस रेंज में कहीं भी मार्केट ओपन होता है तो स्टोकेस्टिक आरएसआई लगा के यहाँ फ्लैट ओपन होता है या थोड़ा सा गैप डाउन ओपन होता है तो यहाँ पे मार्केट कंसोलिडेट कर सकता है। तो मार्केट अगर नीचे जाता है तो होल्ड किए रहिए, या 530 के लगभग आए, 525 के लगभग आए, यहाँ ग्रीन कलर की कैंडल बनाए तो ऊपर की तरफ ट्रेड, नहीं तो अगर मार्केट नीचे आता है स्टॉकेस्टिक आरएसआई कह रहा है कि मार्केट ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर सकता है, ओवरसोल्ड पोजीशन में आ गया है, तो यहाँ पे आप बाई कर सकते हैं, क्योंकि फिर मार्केट ऊपर नीचे ऊपर नीचे करेगा, लेकिन ऊपर नीचे करते करते हो सकता है ऊपर की तरफ बड़ा अच्छा मोमेंटम दे दे, तो सिर्फ ऊपर की तरफ ही हमें ट्रेड लेना है, अभी नीचे की तरफ हमें ट्रेड में एंट्री नहीं करनी है। और अगर मार्केट बहुत नीचे खुल जाता है तो देखिए बाइंग हो सकती है, क्योंकि आज यहां से बाइंग हुई है तो बहुत सारे बायर्स होल्ड करके बैठे हुए हैं, उन्हें लॉस नहीं लेना है, उन्हें लॉस नहीं लेना, वो भी इतने पॉजिटिव सिनेरियो में जहां पे ब्रेकआउट करके मार्केट ऊपर जा रहा है, वो भी डीप करेक्शन करने के बाद ऊपर जा रहा है, तो वो अब लॉस लेने नहीं बैठे हैं। अगर मार्केट नीचे खुलेगा तो वो ट्राई करेंगे कि मार्केट ऊपर जाए। तो पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई अगर ब्रेक होता है तो ऊपर की तरफ हमें तुरंत ट्रेड ले लेना है। अगर पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक होता है बहुत नीचे खुलने के बाद, तो हम ये मानेंगे भैया पैनिक सेलिंग है, जिसके चांसेस मुझे नहीं दिखते हैं। लेकिन अगर मार्केट बहुत नीचे खुलता है, पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का लो ब्रेक होता है, तो हाफ क्वांटिटी में ही ट्रेड लेना है, फुल क्वांटिटी में नहीं लेना है, क्योंकि मार्केट थोड़ा सा नीचे जाके फिर rejection देके ऊपर चढ़ सकता है और यहां तक आ सकता है। तो ऊपर की तरफ ज्यादा फोकस करना है। यहां पे अगर मार्केट खुलता है स्टोकेस्टिक आरएसआई ऊपर की तरफ ही ट्रेड लेना है, ऊपर खुलता है ऊपर की तरफ ही ट्रेड लेना है, और ऊपर खुल जाता है तो प्रॉफिट बुकिंग छोटी आ सकती है, उस सिचुएशन में हमें Nifty में ट्रेड लेना है। और अगर बहुत ऊपर खुल के पहली पंद्रह मिनट की कैंडल का हाई ब्रेक करता है तो ऊपर की तरफ फुल क्वांटिटी में हमें ट्रेड लेना है Bank Nifty में। I hope guys आपको समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया मैं जल्दी जल्दी ट्राई इसलिए करता हूँ कि आप बोर ना हो जाएं, आपको सारी बातें भी पता लग जाएं और आप बोर ना हो। लेकिन एक बार दो बार धीरे धीरे करके देखेंगे, सीखेंगे, समझेंगे, तभी आपको समझ में आने लगेगा कि एक्चुअली मैं बता क्या रहा हूँ और उसके बेसिस पे कैसे ट्रेड लिया जा सकता है। इंपॉर्टेंट लेवल्स अपने चार्ट पे मार्क कर लीजिए और ट्रेड अपनी Analysis के अनुसार लेना शुरू कीजिए। सिर्फ देखने से नहीं होगा, एक एक क्वांटिटी में ट्रेड लीजिए, तब आपको एक्चुअली समझ में आएगा कि जब लॉस हो रहा होता है, जब प्रॉफिट हो रहा होता है, तो फीलिंग कैसे आती है। It's all about feeling, it's not about ये Analysis, ये सब बेकार की बातें हैं। आप कैसा फील करते हो और उस समय आप कैसे बिहेव करते हैं वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। ये सारी बातें तो होती रहेंगी, हजारों लोग आएंगे, हजारों लोग बता के चले जाएंगे। बात यह है कि जब आप ट्रेड में बैठे हुए हैं तो कितने शांत हैं, कितने आराम में हैं, कितने पेशेंटली अपने Analysis को एग्जीक्यूट होने दे रहे हैं। इन्हीं सब छोटी-छोटी बातों को सीखने के लिए सब्सक्राइब करना हो तो कर लीजिएगा। मैं ऐसे ही रेगुलरली आपको वीडियोस बनाता रहूंगा। Thank you guys.